तो आपको हम लगातार बड़ी कवरज दिखा रहे हैं कि किस तरह से जेवर एरपोर्ट के शिला न्यास की तयारी हो रही है लेकिन इसी बीच एक बड़ी खबर आ रही है मुंबई के पूर्व पुलिस कमिशनर परमबीर सिंग से जुड़ी हुई परमबीर सिंग माराश्ट्रों में कई मामलों का सामना कर रहे हैं करीब साथ महीने के बाद मुंबई पहुचे हैं परमबीर सिंग सौ करोड की वसूली का ये पूरा मामला है जिसमें परमबीर सिंग सवालों के घेरे में हैं उनकी भूमिका सवालों के घेरे में हैं और इसको करोड की वसूली के मामले में हालंकि रहात उन्हें पहले ही मिल चुकी थी गिरफतारी को लेकर लेकर लेकिन बड़ी खबर इस वक्त यह है कि मुंबई पूर्व पुलिस कमिशनर परंबीर सिंग इससे पहले उन्होंने अपनी चुपी तोड़ते हुए का था कि वो चंडीग सेंडेगर में हैं और जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट का आदेश है उसके हिसाब से अगला कदम उठाने वाले है और इसके बाद आज वो मुंबई में लाइन किया है उन्होंने मुंबई पहुंचे है अब देखना होगा कि उनके आगे का मूँ क्या होता है वो डिरेक्ली को सब्सक्राइब कर देखना है तो कई सारे क्यास लगाया जा रहा है जिसको अभी तक किसी तरह की क्लारेटी नहीं है पहरहाल अब देखना होगा कि परमबीर का पहला स्टैप क्या होता है क्या वो मुंबई पुलिस के सामने अपनी प्रेजंस दिखाते हैं जिसके पास पूरे मंत्री अनिल इसमु के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था तो तमाम चीजें अब देखना ही होगा कि वो किस डिरेक्शन में जाते हैं अच्छा सूरज हालंकि देखे ये बड़ी ख़बर इसले हो जाती है क्योंकि साथ महीने से ये पता नहीं था कि आखिर परमबी अब को रखे आगे